आज हम करेंगे क्लास नाइन्थ एनसीईआरटी की एक्सरसाइज 13.6 का क्वेश्चन नंबर फाइव। लास्ट वीडियो में हमने फोर तक किए थे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारे पास, it cost rupees twenty two hundred to paint the inner curve surface of a cylinder cylindrical vessel ten metre is deep. ठीक है, आपके पास क्या है, कॉस्ट दे के रखी है ट्वेंटी टू हंड्रेड, जो हमने inner curve surface area of cylinder है वो वेसल का, उसको हमने क्या किया, पेंट किया। और उसकी जो गहराई है यानी कि डीप जो है, हाइट जो है उसकी, डीप का मतलब क्या हुआ हाइट, वो है ten metre. If the cost of painting at the rate of rupees twenty per metre square, अगर बोलता है कि कॉस्ट ऑफ पेंटिंग जो है वो twenty rupees per metre square ले, तो फाइंड करो inner curve surface area of the vessel. Second में क्या करना है हमें, रेडियस ऑफ the base और कैपेसिटी ऑफ the vessel. हमें निकालना क्या है, inner curve surface area, radius और कैपेसिटी। ठीक है, तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है ये। आपके पास सबसे पहले क्या दिए, कोई आपके पास यानी कि सिलेंड्रिकल वेसल है, उसकी, उसको पेंट करने की कॉस्ट दे, दे के रखी है, कॉस्ट दी है आपको ट्वेंटी टू हंड्रेड, ठीक है, रुपीज़, और रेट दिया है आपको, रेट दे के रखा है, रेट बोलता है कि twenty rupees per metre square. ठीक है, तो twenty rupees per metre square यहाँ पर आप लिख सकते हो। क्लियर है बात। और हाइट दी है आपके पास टेन मीटर। ठीक है, सबसे पहले क्या निकाल दो, inner curve surface area. First point में हमें निकालना है inner curve surface area of cylindrical vessel, cylindrical vessel. तो इनर, तो सबसे पहले क्या करो, कर्व सरफेस एरिया निकालने के लिए हम क्या करेंगे, देखो कर्व सरफेस एरिया निकलेगा कैसे हमारा, देखो भाई कर्व सरफेस एरिया आपका बिल्कुल इजी वे में निकलेगा। यहाँ पर आपके पास कॉस्ट दी है तो कॉस्ट लिख दो, equal to rate into curve surface area हम निकाल देंगे। ठीक है, तो कॉस्ट है आपके पास ट्वेंटी टू हंड्रेड और रेट कितना है आपके पास ट्वेंटी, ठीक है, और ट्वेंटी पर मीटर स्क्वायर है ना, तो इसको आप लिख सकते हो ट्वेंटी पर मीटर स्क्वायर का मतलब आ, इसको हम लिख सकते हैं ट्वेंटी, ठीक है, ट्वेंटी लिखो, ट्वेंटी पर मीटर स्क्वायर की बात है ना, और इंटू सी एस ए यानी कि कर्व सरफेस एरिया। अब इस ट्वेंटी को आप इस तरफ ले आओ तो twenty two hundred upon twenty equal to curve surface area, तो कितना आ गया वन वन जीरो, यानी कि कर्व सरफेस एरिया आपका निकल गया वन हंड्रेड टेन मीटर स्क्वायर। देखो फॉर्मूला नहीं लगाया, कुछ नहीं किया हमने, डायरेक्ट इसको कर दिया, सिर्फ फॉर्मूला क्या लगा कॉस्ट निकालने का। अब सेकंड में हमें बोला गया है कि सेकंड में क्या निकालो आप, सेकंड पार्ट में रेडियस निकालनी है इसकी। ठीक है, तो कर्व सरफेस एरिया आपके पास क्या है वन हंड्रेड टेन मीटर स्क्वायर। अब देखो कर्व सरफेस एरिया क्या होता है हमारे सिलेंडर का, टू पाई आर एच होता है, और इक्वल टू वन हंड्रेड टेन हमारे पास है, तो two into twenty two upon seven into radius कितना है वो हमें निकालना है, और हाइट कितनी है टेन, इक्वल टू वन one zero.
ठीक है। तो रेडियस कितनी निकल गई यहाँ से, वन वन ज़ीरो इंटू इस सारे को वहाँ भेज देंगे, यानी कि सेवन ऊपर आ जाएगा और अपॉन में कितना आ जाएगा टू इंटू ट्वेंटी टू और इंटू में टेन, ठीक है। तो ये वन जीरो से वन जीरो चला गया और ये इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू हो गया। क्लियर है बात। तो आपके पास कितना आ गया सेवन अपॉन फोर, यानी कि रेडियस निकल गया आपका, रेडियस इक्वल टू डिवाइड कर देंगे इसको तो हमारे पास आएगा one point seven five metre, ये आपके पास निकल गया रेडियस। अब थर्ड में हमें क्या निकालना है, कैपेसिटी ऑफ वेसल, ठीक है। थर्ड में निकालनी है हमें capacity of vessel. Third part है कैपेसिटी। देखो कैपेसिटी को हम और क्या बोलते हैं, Volume, volume of vessel. तो volume क्या होता है इसका, पाई आर स्क्वायर एच। यहाँ पर twenty two upon seven into radius आपके पास है one point seven five into one point seven five into height आपके पास है टेन, ठीक है। डेसिमल को हम ख़त्म कर देंगे यहाँ से, आपके पास आ जाएगा अपॉन में हंड्रेड, यहाँ से किया तो अपॉन में हंड्रेड आ गया। ये एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गई और बाकी हम इसको फाइव के टेबल से काट देंगे, तो ये आ जाएगा आपके पास फाइव के टेबल से इसको करो फाइव टू ज़ा टेन और यहाँ पर आ जाएगा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। और यहाँ पर भी कर दो तो ये आ जाएगा फाइव फोर ज़ा सॉरी फाइव टू ज़ा टेन और यहाँ पर आएगा जीरो और ये फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। क्लियर है बात। अब इसको भी काट दो, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और ये कितना आ गया आपके पास फाइव थर्टी फाइव ही आएगा, ठीक है। और यहाँ से टू से ये इलेवन काट दो और बचता कितना अब आपके पास, इन सबको क्या करो मल्टीप्लाई कर दो, इलेवन को यहाँ देखो eleven into thirty five into seven upon में बचा है आपके पास फोर, इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास आएगा three hundred eighty five upon four. Divide कर देंगे इसको तो डिवाइड करने पे हमें मिलता है ninety six point two five metre square. लेकिन कैपेसिटी का मतलब है, कैपेसिटी जहाँ भी वर्ड आ जाए आप समझ लो कि हमें निकालना क्या है वहाँ पर इन लीटर्स में निकालना है, ठीक है, लीटर्स में निकालना है। तो यहाँ देखो, अच्छा ये क्यूब में आएगा यार, ठीक है, क्यूब में आएगा। One metre cube equal to हमारा होता है वन किलो लीटर, ठीक है। तो इसको निकाल दो आप, इसको क्या लिख सकते हैं हम, इसको डायरेक्ट लिख सकते हैं कि 96.25 किलो लीटर आपका आंसर, जो बुक में है वो किलो लीटर में दिए है पीछे, ठीक है। One metre cube equal to one kilo litre, आपका आंसर कितना आ गया 96.25 किलो लीटर। अब करते हैं इसका question number six. Question number six है हमारे पास, the capacity of close cylindrical vessel of height one metre is one fifteen point four litre, यानी कि हमारे पास एक सिलेंडर वेसल है, ठीक है, उसकी हाइट है वन पॉइंट वन मीटर और उसमें कितना पानी है fifteen point four litre. How many square metre of metal sheet would be needed to make it, यानी कि हमें उस, उस वेसल को बनाने के लिए कितने मीटर शीट का यूज़ किया है, ठीक है।
हमने जो उस वेसल को बनाया उसमें कितने मीटर शीट का यूज़ किया गया। हाइट आपके पास है वन मीटर, जो जो आपको गिवन है उसको लिख लो। हाइट गिवन है आपके पास वन मीटर और साथ में ये जो दिया है ये volume दिया है, ठीक है, volume दिया है फिफ्टीन पॉइंट फोर लीटर्स। क्लियर है बात। और रेडियस हम यहाँ से निकाल लेंगे, रेडियस को निकाल लेंगे। अब देखो volume अगर आपके पास दिया है one, fifteen point four litre, तो इसको सबसे पहले क्या करो, यहाँ पर हाइट हमारी मीटर में है तो इसको भी मीटर में बदल देंगे। याद रखना कि one metre cube equal to हमारा होता है थाउजेंड लीटर के इक्वल। तो ये आ जाएगा आपका वन, फिफ्टीन पॉइंट फोर डिवाइड में कर देंगे हम थाउजेंड, तो कितना आ गया आपके पास, इस डेसिमल के बाद हम डेसिमल लगा लेंगे एक दो तीन, यानी कि आपका आ रहा है zero point zero one five four metre cube. क्या बन गया, ये volume बन गया, ठीक है। Volume ऑफ सिलेंडर लिखो, volume of cylinder, cylindrical vessel लिख सकते हो, इक्वल टू कितना आ गया zero point zero one five four metre cube, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, volume ऑफ सिलेंडर क्या होगा हमारा, pi r square h equal to zero point zero one five four हम इस तरह से लिख देंगे। तो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन यहाँ पर आ गया, twenty two upon seven into R कितना है आपके पास, उसको हमें निकालना है, इंटू हाइट कितनी है one, equal to zero point zero one five four, ठीक है। अब यहाँ से क्या करेंगे हम, इस पूरे को दूसरी तरफ भेज देंगे, तो आर स्क्वायर इक्वल टू कितना आ गया, zero point zero one five four into seven upon twenty two, ठीक है। अब देखो जब हम इसको ट्वेंटी टू से डायरेक्ट काटेंगे ना, ट्वेंटी टू से डायरेक्ट कट जाएगा, तो आपके पास आएगा zero point zero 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 seven, ठीक है। और अब इसको और इसको मल्टीप्लाई कर दो तो आर स्क्वायर आपके पास बन जाएगा zero point zero zero four nine, clear है बात। और आर कितना आ गया आपका जीरो पॉइंट जीरो सेवन, यानी कि आर की वैल्यू आ गई जीरो पॉइंट जीरो सेवन मीटर। हमें निकालना क्या है इसमें, टोटल Suface Area हम निकाल देंगे ऑफ सिलेंडर। देखो total Suface Area of cylinder, cylindrical vessel बोल लो, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, यानी कि टोटल इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि कितने शीट हमने उसको बनाने में लगाई, सिर्फ वो हमें बताना है। तो ये आ जाएगा आपके पास two pi r into r plus h. देखो जब मैंने स्टार्टिंग में आपको फॉर्मूलाज करवाए थे तो वहां पर हमने total Suface Area of cylindrical vessel निकाला था, जो होता है हमारा two pi r into r plus h, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपके पास two into twenty two upon seven into r आपके पास है zero point zero seven into zero point zero seven plus one. तो ये कितना आ रहा है आपके पास, यहाँ से इसको काट दो तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो वन और बचता है आपके पास जीरो पॉइंट फोर फोर, इसको मल्टीप्लाई किया ना तीनों को, इंटू इसको प्लस कर दो one point zero seven which is equal to zero point four seven zero eight metre square. ये आपके पास आ गया क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर, ठीक है। अब करते हैं इसका क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में हमें दिया है कि a lead pencil consist of cylinder of wood with a solid cylinder of graphite filled in the interior. यानी कि आपने पेंसिल तो देखी है, पेंसिल के अंदर क्या होता है भाई, ग्रेफाइट होता है। उसके अंदर क्या किया गया, एक पेंसिल के अंदर ग्रेफाइट को फिट किया गया, ठीक है। The diameter of the pencil is seven M M, जो डायमीटर है पेंसिल का वो सेवन एम एम है, एम एम है, और जो diameter of graphite is one M M है। If the length of the pencil is fourteen centimetre, और पेंसिल की लेंथ कितनी है fourteen centimetre, find the volume of the wood and that of the graphite. हमें निकालना क्या है, Volume ऑफ वुड निकालना है then that of graphite, graphite के साथ। तो देखो सबसे पहले क्या करो, ये है आपका question number six, sorry seven. आपके पास क्या है, ये एक वुडन पेंसिल है मान लो, ठीक है, वुडन है, ये वुड है सिर्फ, पेंसिल मैंने मोटी सी बनाई ताकि आपको क्लियरली समझ आ सके। ये पेंसिल है और पेंसिल का जो आपका वुडन का जो डायमीटर दिया है, इसका पूरे का जो डायमीटर दिया है आपका वो सेवन एम एम दिया है, ठीक है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, यानी कि ये सेवन एम एम दे के रखा है। और इसके बीचों बीच क्या है, देखो ये क्या है, डायम, इसमें क्या लगा दिया हमने, ये ये है इसका डायमीटर जो मैंने यहाँ पर आपको लिख के बता दिया। अब इसके बीचों बीच क्या है, हमने ग्रेफाइट को डालना है, ठीक है, ये मैंने ग्रेफाइट बना दिया, ये ग्रेफाइट इस पेंसिल में लगा दिया, ठीक है, फिल कर दिया इसको। तो ग्रेफाइट, ग्रेफाइट का जो आपका डायमीटर है वो है वन एम एम, ठीक है, इसका जो डायमीटर है वो है वन एम एम। क्लियर है बात। तो सबसे पहले जो जो गिवन है उसको लिख लेंगे, यानी कि diameter of, diameter of wood equal to है सेवन एम एम, और यहाँ से क्या निकाल लो, रेडियस निकाल लो। रेडियस कितनी आ गई, सेवन अपॉइंट टू, ठीक है। अच्छा एम एम है और आपके पास इसकी जो हाइट दी है वुडन की, पूरे पेंसिल की जो हाइट है वो है फोर्टीन सेंटीमीटर। देखो सेंटीमीटर की बात है तो इस डायमीटर को सबसे पहले क्या करो, सेंटीमीटर में चेंज कर लो, ठीक है। डायमीटर को सबसे पहले हम सेंटीमीटर में बदल लेंगे, तो डायमीटर को जब सेंटीमीटर में बदलेंगे तो ये आ जाएगा आपके पास सेवन अपॉइंट टेन करेंगे, ठीक है, तो ये आएगा आपके पास जीरो पॉइंट सेवन सेंटीमीटर, क्योंकि one M M equal to ten centimetre, ठीक है। और अब यहाँ पर आपके पास कितना आ गया, जीरो पॉइंट सेवन, तो रेडियस कितना आ जाएगा, यानी कि capital R equal to radius आ गया वुड का जीरो पॉइंट सेवन अपॉन टू हम लिख सकते हैं, ठीक है, zero point seven upon two centimetre हम लिख सकते हैं। अब देखो डायमीटर ऑफ क्या लिख देंगे हम, डायमीटर ऑफ ग्रेफाइट, ग्रेफाइट का डायमीटर कितना है? वन एम एम यहाँ से भी क्या करो, इसको चेंज कर दो सेंटीमीटर में। तो one upon ten equal to आ गया ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर और रेडियस कितना आ गया? स्मॉल रेडियस यानी कि स्मॉल are आ जाएगा आपके पास zero point one upon two centimetre. ठीक है? इतना करने के बाद अब हम क्या करेंगे? हाइट दी है आपके पास, हाइट जो दी है वो दी है आपको 14 सेंटीमीटर। ठीक है? अब सबसे पहले हमें निकालना क्या है? Volume ऑफ़ वुड निकालना है। Volume ऑफ़ वुड कैसे निकलेगा? तो Volume ऑफ़ वुड में दो चीजें हैं, एक तो Volume ऑफ़ पेंसिल है और एक हमारे पास उसमें से हम Volume ऑफ़ ग्रेफाइट को माइनस कर देंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि हमें खाली वुड का निकालना है, कितना वुड उसमें यूज किया। तो Volume ऑफ़ आपके पास है पेंसिल, टोटल पेंसिल जो है, और माइनस कर देंगे Volume ऑफ़ ग्रेफाइट को, तो उससे माइनस करके हमें क्या मिल जाएगा? Volume ऑफ़ वुड। तो ये आ जाएगा आपके पास Volume ऑफ़ पेंसिल होगा पाई आर स्क्वायर एच और Volume ऑफ़ ग्रेफाइट होगा पाई आर स्क्वायर एच. ठीक है, अब यहाँ से पाई और एच हमारा कॉमन आ जाएगा, पाई एच कॉमन आ गया, यहाँ पर R square minus R square हम कर सकते हैं। तो पाई की वैल्यू आपके पास है twenty two upon seven into H आपके पास है फोर्टीन और साथ में क्या है, जो आर की आर स्क्वायर है आपके पास, यानी कि कैपिटल आर है zero point seven upon two, तो यहाँ लिख सकते हो zero point seven upon two और इसका कर देंगे हम whole square minus zero point one upon two whole square. Clear है बात? तो आपके पास कितना आ रहा है? सेवन टू ज़ा फोर्टीन, यानी कि ट्वेंटी टू इंटू फोर करेंगे तो आपके पास ट्वेंटी टू इंटू टू करेंगे तो फोर्टी फोर आएगा, और इसको जब हम करेंगे तो ये बन जाएगा zero point four nine upon two two ज़ा four minus zero point one, sorry zero point zero one upon two two ज़ा फोर। क्लियर है बात? यहाँ से हम एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम आपका कितना आएगा? फोर, और यहाँ से इसको क्या करेंगे zero point four nine minus कर देंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, तो आपके पास आ जाएगा ये zero point forty four into zero point four eight divide by four, तो फोर से ये कट जाएगा, इलेवन आ जाएगा, eleven into zero point four eight करेंगे तो आपका आ जाएगा five point two eight centimetre square आ जाएगा। ठीक है, इतना निकाल दिया हमने। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से Volume ऑफ़ ग्रेफाइट निकालेंगे। ठीक है, क्या निकाल देंगे? Volume of graphite, sorry cube में आएगा। तो ये हमने निकाल दिया Volume ऑफ़ वुड निकाल दिया, लेकिन अब हमें बोला गया था Volume ऑफ़ ग्रेफाइट भी निकालना है। तो Volume ऑफ़ ग्रेफाइट के लिए हम क्या करेंगे, ग्रेफाइट इक्वल टू आपके पास क्या क्या है, पाई आर स्क्वायर एच लिख सकते हैं, और पाई आपके पास है twenty two upon seven into R आपके पास है zero point one upon two whole square into H आपके पास है फोर्टीन। ठीक है, तो ये तो आ, आ जाएगा आपके पास, क्या आ जाएगा आपके पास देखो twenty two upon seven into zero point one upon two into zero point one upon two into fourteen. तो यहाँ से क्या करो, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, टू से टू कैंसिल और ये इलेवन, तो ये कितना आ गया आपके पास, मल्टीप्लाई करेंगे ये आ जाएगा आपके पास zero point one one centimetre cube. तो ये आ गया volume ऑफ ग्रेफाइट। ठीक है, आप चाहो तो ग्रेफाइट का जो volume है उसको पहले भी निकाल सकते हो, चाहो तो बाद में निकाल सकते हो। ठीक है, जो एक्चुअल आंसर है वो आपका ये आएगा। ठीक है बात, और ये भी क्या है, ये volume ऑफ लास्ट में बोला गया था तो इसको आप पहले निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। अब करते हैं इसका क्वेश्चन नंबर एट जो लास्ट है। क्वेश्चन नंबर एट हमारे पास है, a patient in a hospital is given soup daily in a cylindrical bowl of diameter seven centimetre. यानी कि एक सिलेंड्रिकल बाउल है जिसमें हर एक पेशेंट को डेली क्या दिया जाता है, उसमें सूप दिया जाता है, उसका जो डायमीटर है वो सेवन सेंटीमीटर है। If the bowl is filled with soup to a height of four centimetre, और बाउल जो है वो, अ, फोर सेंटीमीटर हाइट तक क्या फिल किया जाता है। How much deep sorry how much soup the hospital has to prepare daily to serve two fifty patients. यानी कि हमें बताना है कि ढाई सौ पेशेंट्स को डेली कितना सूप जो है वो हॉस्पिटल वाले देते हैं। देखो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। हम क्या करेंगे इसमें, जो जो गिवन है, डायमीटर आपको गिवन है, यानी कि diameter of cylindrical bowl, cylindrical bowl, जो डायमीटर है सिलेंड्रिकल बाउल का वो है आपका सेवन सेंटीमीटर। कितना है, सेवन सेंटीमीटर। और इसका रेडियस कितना आ जाएगा, रेडियस आ जाएगा इसका equal to seven upon two centimetre. ठीक है, साथ में हाइट दी है कितना उसको फिल करते हैं, हाइट कितना दी है, हाइट वो है फोर सेंटीमीटर। ठीक है, हाइट है फोर सेंटीमीटर। और volume ऑफ, uh, सूप निकाल देंगे हम, volume of soup, uh, serve to patient. तो यहाँ क्या आ जाएगा आपके पास, uh, volume ऑफ कैसे निकलेगा, volume ऑफ हम क्या लेंगे, बाउल। ठीक है, volume ऑफ सिलेंड्रिकल बाउल। तो volume ऑफ सिलेंड्रिकल बाउल क्या है आपका, पाई आर स्क्वायर एच ही रहेगा। ये आ जाएगा आपके पास twenty two upon seven into height, radius है seven upon two into seven upon two into four. ठीक है, अब देखो ये कितना आ जाएगा, सेवन से सेवन कैंसिल हो गया, टू टू ज़ा फोर कैंसिल हो गया, आपके पास बचा ट्वेंटी टू इंटू सेवन, इसको करेंगे तो आपके पास आएगा one fifty four centimetre cube. अब लास्ट में हमें निकालना है कि कितने पेशेंट्स को जो है, ढाई सौ पेशेंट्स को जो है कितना सूप तैयार किया जाता है। तो, अ, यहाँ लिख सकते हैं हम कि soup given to 250 patients, ठीक है। तो इसका क्या कर देंगे हम, 250 से मल्टीप्लाई कर देंगे हम इस 154 को, तो ये आ जाएगा आपके पास कितना, इसको जो हमने मल्टीप्लाई किया ये आएगा आपके पास three eight five double zero centimetre cube. लेकिन आंसर आपको लीटर्स में दिया है क्योंकि सूप जो है लीटर में आएगा, तो थाउजेंड से इसको क्या करेंगे हम, थाउजेंड से इसको हम डिवाइड कर देंगे, तो दो जीरो से दो जीरो एक जीरो बची, यानी कि thirty eight point five litre soup will be given to 250 patients, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 8। इसी तरह से हमने 13.6 को कंप्लीट कर लिया है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे 13.7 को सोल्व। इसी तरह से जैसे हमने सारे क्वेश्चन किए उसमें भी हम एक एक करके सभी क्वेश्चंस को करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करो और जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.